उच्छ गती अभ्यास खंड दो प्रतिलेकन संक्या 63 वर 64 गती 100 शब्द प्रतियुनेट बी रेडी 3,2,1 स्टार्ट महदाय समिक्षाधीन वर्ष में ग्रामीन विकास कार्यक्रमों को और कारगर तता सुद्रड बनाया गया मंत्रालय के कार्यक्रमों में दूरगामी प्रभाव वाले कई तरह के सुद्हार करने की पहल की गई इन सभी सुद्हारों में मंत्रालय से संबंधित दो मुख्य मद्दे हैं ठोस जल संबरण विकास नीती के जरिये ग्रामिन विकास कार्यक्रमों को इस्तायत्व प्रदान करना और इन कार्यक्रमों में लोगों की अधिक से अधिक भागिदारी सुनिश्यत करना ये नए कदम एतिहासिक 73 वे संविधान संशोधन अधिनियम 1992 की प्रश्ट भूमी में उठाये गए थे जिनका उद्देश्य पंचायती राज संस्थाओं को शक्तियां प्रदान करना तथा ग्राम पंचायतों के इस्तर तक सही मायनों में विकेंद्री करण की प्रक्रिया को सुनिश्चित करना है अब पहले से कहीं अधिक इस बात को महसूस किया जा रहा है कि ग्रामीन गरीबी के दलदल में फंसी हुई काफी अधिक ग्रामीन जनता को इसके चंगुल से छुडाने के लिए यह आवश्यक है कि हम ग्रामीन विकास के कारिक्रमों में अधिक लोगों को शामिल करें दस्वी योजना दस्तावेज के आमुक में इस मौलिक मुद्दे का संक्षेप में उल्लेक किया गया है कि विकास कारियों के लिए सरकार की और ताक्ते रहने तथा उस पर पूरी तरह से निर्भर रहने की प्रवरत्ती बढ़ती जा रही है जिसे बदलना होगा विकास की प्रक्रिया में लोगों को पूरी तरह से भाग लेना चाहिए और सरकार को उसमें सहयोग करना चाहिए लोगों की जरूरतों और निचले इस्तर पर योजना बनाने में उनकी भागीदारी को मंत्राले के एजंडा में शामिल किया गया है इससे कारेक्रमों की आयूजना तयार करने ही तू उपर के इस तर से नीचे की ओर पहले से चली आ रही पद्दती में निश्चित रूप से परिवर्तन आया है और यह लोगों स्विच्छिक एजंसियों और सरकार का सहयोग लेने की प्रक्रिया से संभव हुआ है कारेक्रमों में नई पहल के परिणाम स्वरुप लोगों के द्रश्टी कोण में परिवर्तन हुआ है और यदि यह प्रयास इसी गती से आगे जारी रहा तो इससे निकट भविश्य में विकास की प्रक्रिया में उलेकनिय परिवर्तन आ सकता है पैरा इसी प्रश्ट भूमी में वर्ष 2020-21 में मंत्राले की उपलब्धियों को देखा जाना चाहिए मजदूरी रोजगार तथा रिन से जुड़े स्वरोजगार कारेक्रम गरीबी निवारन के कारेक्रम हैं जिन्हें मंत्राले द्वारा किये जाने वाले काम की कारिय सूची में प्रातमिक्ता दी जाती रही है गाउं में कम उत्पादक्ता और अल्प रोजगार सहित बेरोजगारी की समस्या से विशेश रूप से जुड़ी हुई अपनाई गई नीती ग्रामीन गरीबों पर तिवरता से सीधा प्रहार करने की रही है लक्षय यह है कि इस शताबदी के अंत तक जरूरत मंद लोगों को पूरा रोजगार उपलब्द कराया जाए ग्रामीन विकास की योजनाओं का प्रमुक उद्देश गरीबी को कम करना है इसके लिए केंद्रिय योजना आबंटन में तीन वर्षों के दौरान उत्रोत्तर बड़ोत्री की गई है ग्रामीन विकास मंत्राले के लिए 2001-2002 में 7,010 करोड रुपे का परिवे रखा गया है जो की देश में एतिहासिक तता सबसे अधिक आबंटन है पैरा महोदय बड़ाई गई इस धनराशी से ग्रामीन विकास के लिए सरकार की इस चिंता और इच्छा शक्ती का पता चलता है की वह आर्थिक उदारी करण की प्रक्रिया के जरिये और बिचोलियों के द्वारा उत्पन हर संभावित प्रतिकूल परिस्तिती से बचने के लिए बाजार धांचे में सुधार लाकर ग्रामीन गरीबों को सुरक्षा प्रदान करना चाहती है मंत्राले के कारेक्रमों में इतना अधिक निवेश पहले कभी नहीं किया गया है इससे वास्तव में ग्रामेन गरीबों को प्रभावी सुरक्षा मिलेगी बड़े पैमाने पर बेरोजगारी और अल्परोजगार की समस्या से निपटने के लिए नई-नई नीतियां तथा कारेक्रम तैयार किये गए हैं इन कारेक्रमों का ध्यान विशेश तोर पर विशेश्ट पिछडे शेत्रों और क्रशी मस्दूरों, मुक्त बंधुआ मस्दूरों, छोटे और सीमान्त किसानों, कारिगरों, अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जन जातियों आदी जैसे उपेक्षित वर्गों क विकास पर किया गया है संक्षेप में इन कारिक्रमों का उद्देश गरीबी की प्रचंडता को कम करना तथा उसका उन्मूलन करना है जवहार रोजगार योजना एक मात्र सबसे बड़ा रोजगार कारिक्रम है इसके अलावा गहन जवहार रोजगार योजना उन अत्यदिक पिछडे 120 जिलों में शुरू की गई है जहां बेरोजगारी और अल्प रोजगार की समस्या काफी अधिक है जहां लोग रोजगार की तलाश में अन्य इस्थानों पर पलायन कर जाते हैं और जहां प्राकृतिक संसाधनों की काफी कमी है जबहार रोजगार योजना और गहन जबहार रोजगार योजना से लगबग 1037 मिलियन श्रम दिनों का रोजगार पैदा होने की संभावना है जिसके लिए केंद्र का अंश 3855 करोड रुपए है इसी प्रकार सुनिश्चित रोजगार योजना गरीबों को खेती के खाली मौसम के दौरान 100 दिनों का सुनिश्चित रोजगार उपलब्द कराने की दरश्टी से अक्टूबर 1993 में शुरू की गई थी इसने ग्रामिन शेत्रों में अपना इस्तान बना लिया है और वहां इसका बेरोजगारी और अल्प रोजगार की समस्या को हल करने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में काफी स्वागत किया गया है इस योजणा के अंतरगत एक करोड से अधिक लोगों को पंजीकरत किया गया है जो की देश के पिछडे और कम साधन वाले खंडों में निर्धनतम लोगों को रोजगार की सुरक्षा तथा खाज्य उपलब्द कराने के लिए एक महत्वपूर्ण तथ्य मुक्यमाद्यम है शुरू में यह योजणा सूखा ग्रस्त मरो इस्तली आदिवासी और पहाडी शेत्रों के 1778 पिछडे इलाकों में शुरू की गई थी जहां पुनरगटित सार्वजनिक वित्रन प्रनाली लागू की गई है इस वर्ष से इस योजणा को और 409 पिछडे खंडों में लागू किया गया है इस योजणा से लोगों को मजदूरी रोजगार के लिए बहुत बड़ा अश्वासन मिला है और उन्हें रोजगार के लिए एक नई दिशा प्राप्त हुई है यह योजणा गती पकड रही है और चालू वर्ष के दौरान 1200 करोड रुपे के केंद्रिय परिवे से लगबग 200 मिलियन श्रम दिनों का रोजगार स्रजित होने की संभावना है ग्रामीन गरीबों के सबसे कमजोर वर्गों को मकान उपलब्द कराना न केवल उनकी बुनियादी अवशक्ताओं की पूर्ती करना है बलकि इससे उन्हें इस्तायत्व मिलता है तथा एक सामाजिक इस्तर उपलब्द होता है ग्राम